मतलब एक दिन में पाँच से छः घंटा तो टाइम देना ही होता है तीनों ही सब्जेक्ट्स को और जो भी कोचिंग में पढ़ाया जा रहा है उसको आपको घर पे आके रिवाइज़ करना है। तो इससे नहीं मतलब दूसरे शहर में भी रह के NEET की तैयारी की जा सकती है, लेकिन कोटा में कंपटीशन बहुत ज़्यादा मिलता है तो उससे ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है कि
किसी भी सफलता के लिए इंस्टीट्यूशन का कितना हाथ होता है और पर्सनल जो योगदान है, यानी अपनी जो डेडिकेशन है, अपनी पढ़ाई की जो प्रति समर्पण है, वो कितना हो सकता है?
इंस्टीट्यूट का तो होता ही है, लेकिन जब तक हम लोग खुद से सेल्फ स्टडी नहीं करेंगे तो फिर उसका कोई रिज़ल्ट नहीं मिलेगा तो खुद का भी डेडिकेशन होना चाहिए।
बहुत खुशी सब कोई को खुशी मिलती है। माँ बाप के अलावा जितने भी रिलेटिव हैं सबको खुशी मिलती है सबको खुशी मिलती है।
खुशी है।
अब बच्चा का जो डेडिकेशन था दो साल से कहीं नहीं आना ना जाना बस अपने कर्म के प्रति एकदम समर्पित थी।
हमारे सामने में आस्था है, NEET का रिजल्ट आ चुका है, तो वहीं मधुबनी की आस्था ने NEET में 659 अंक लाकर के परचम लहरा दी है। सबसे पहले इनका मूल घर जो है जयनगर के दुभी महिनाथपुर है।
हम अपने चैनल और पूरे मधुबनी की ओर से आपको बहुत बहुत बधाई।
बधाई देते हैं।
Thank you.
NEET को आपने क्वालिफाई की है फर्स्ट अटेम्प्ट में या सेकेंड अटेम्प्ट में?
फर्स्ट अटेम्प्ट था।
फर्स्ट अटेम्प्ट में आपने इसको क्वालिफाई की है, तो कैसा अनुभव हो रहा है?
बहुत अच्छा लग रहा है कि दो साल का मेहनत का रिज़ल्ट मिल गया है अब लास्ट में।
कितने अंक प्राप्त किए हैं?
Six fifty nine ninety nine point seven.
percentile बोले तो 99.7। अच्छा, ये बताइए कि आपकी तैयारी कहाँ से हुई थी?
कोटा से।
कोटा से हुई थी। कोटा में क्या एक साल की की है, फाउंडेशन की है या उसका जो है पूरा कोर्स की तैयारी की है?
दो साल का था।
दो साल। अच्छा, मैट्रिक कहाँ से की है?
मैट्रिक रांची से।
सीबीएसई या?
आईसीएसई बोर्ड था।
अच्छा अच्छा, ये बताइए जो मैट्रिक जब की उस समय आपने NEET की तैयारी करने की ठानी या उसके बाद इंप्रेशन मिला कि हमें NEET की तैयारी करनी चाहिए?
नहीं, जब मैट्रिक की उसके बाद ही NEET की तैयारी की स्टार्ट की थी।
NEET के अलावा भी आपको कई क्षेत्र हैं जहां जा सकती है, डिफेंस है या सिविल सर्विसेज की क्षेत्र है, उस क्षेत्र को भी आप सिलेक्ट कर सकती थी। तो आपने शुरू से ही इस बात को मान ली कि हमें NEET की तैयारी करनी है?
हाँ, मतलब क्लास सिक्स सेवन से ही बायो में बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट रहा है और पापा को भी देखते देखते एक मिला कि डॉक्टर ही बनना है।
आप ये बताइए कि कोटा में जाके ही पढ़ाई NEET के लिए की जा सकती है या गांव में या शहर में, दूसरे शहर में भी रह के NEET की तैयारी की जा सकती है?
नहीं, मतलब दूसरे शहर में भी रह के NEET की तैयारी की जा सकती है, लेकिन कोटा में कंपटीशन बहुत ज़्यादा मिलता है तो उससे ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है कि
किसी भी सफलता के लिए इंस्टीट्यूशन का कितना हाथ होता है और पर्सनल जो योगदान है, यानी अपनी जो डेडिकेशन है, अपनी पढ़ाई की जो प्रति समर्पण है, वो कितना हो सकता है?
इंस्टीट्यूट का तो होता ही है, लेकिन जब तक हम लोग खुद से सेल्फ स्टडी नहीं करेंगे तो फिर उसका कोई रिज़ल्ट नहीं मिलेगा तो खुद का भी डेडिकेशन होना चाहिए।
क्या लगता है कि गांव घर के बच्चे जो हैं NEET की तैयारी करें और सेल्फ स्टडी करें तो वो क्वालिफाई कर सकते हैं?
हाँ, गांव घर के बच्चे भी कर सकते हैं।
कर सकते हैं। तो आपने इस खुशी को अपने क्षेत्र के लोगों के साथ अब जो बच्चे तैयारी कर रहे हैं उन लोगों को क्या शेयर कर, जो अनुभव है वो क्या शेयर करना चाहेंगी?
कि अगर आप NEET की तैयारी, अगर आपको इंटरेस्ट है तो आप कीजिए, और मतलब बायो केमिस्ट्री फिज़िक्स तीनों ही सब्जेक्ट्स पे इक्वल फोकस होना चाहिए और डेडिकेशन होना चाहिए, तो रिज़ल्ट तो मिलेगा ही फिर। फिर।
अच्छा अच्छा ये बताइए, जब तैयारी कर रही थी उस समय आपने NEET के लिए स्पेशली कितना टाइम दे पा रही थी और उसको आ, किस रूप में लेके फर्स्ट अटेम्प्ट में ही क्वालिफाई किया और इतने अंक ला करके परचम लहराई है?
मतलब एक दिन में पाँच से छः घंटा तो टाइम देना ही होता है तीनों ही सब्जेक्ट्स को, और जो भी कोचिंग में पढ़ाया जा रहा है उसको आपको घर पे आके रिवाइज़ करना है, तो इससे बहुत मतलब
प्रैक्टिस सेट का कितना योगदान है किसी भी सफलता के लिए, इस NEET के लिए?
NEET में मतलब एम सी क्यूज़ प्रैक्टिस करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि मेनली मिस्टेक्स उसी में होता है, तो जितना जितना प्रैक्टिस कर सकते हैं M C Q, bio, chemistry, physics तीनों में ही, तो उतना ही अच्छा रहेगा।
जी। अच्छा, सबसे अच्छा सब्जेक्ट आपका कौन सा रहा है जो इंटरेस्टेड रहा है और उसको ज़्यादा आपने फोकस किया है, जो आज इस सफलता का सबसे बड़ा कारण बना है?
बायो में सबसे ज़्यादा इंटरेस्ट था पहले से ही, तो मतलब बायो में ही, बायो के इंटरेस्ट की वजह से NEET की तैयारी करना स्टार्ट की।
उस बायो के अलावा फिजिक्स और केमिस्ट्री दो और सब्जेक्ट है जिस पे बच्चों का जो NEET तैयारी कर रहे होते हैं, मेडिकल की तैयारी कर रहे होते हैं, उसका फोकस कुछ कम होता है। क्या उस विषय को भी उसी प्राथमिकता के तौर पे देखना रखना चाहिए या कुछ अलग तरीका से रखना चाहिए?
नहीं, उसको भी उतना ही आ, मतलब देना है फ़िज़िक्स केमिस्ट्री को भी, क्योंकि मेनली मार्क्स उसी की वजह से कम हो जाता है। तो मतलब मेरा फ़िज़िक्स वीक था तो उसमें ज़्यादा फोकस किया एज़ कंपेयर टू बायो और केमिस्ट्री।
जी। सब ये NEET में जाने का इंप्रेशन आपको कहाँ से मिला?
मेरे पापा से मिला है, क्योंकि मेरे पापा डॉक्टर हैं।
अच्छा, क्या नाम है पापा का?
तो डॉक्टर प्रमोद कुमार शाह।
अच्छा, ये बताइए कि पापा किस क्षेत्र के डॉक्टर हैं?
मेरे पापा सर्जन हैं।
सर्जन हैं। तो आपने बचपन से ही देखे हैं कि पापा जो है रोगियों के इलाज में अपना इलाज करने के लिए हमेशा तत्पर रहते थे, उनकी देखभाल करना, उसको कैसे ठीक करना है, तो ये कहीं ना कहीं आपको इम्प्रेशन बहुत बड़ा बना है कि हम भी इस क्षेत्र में आकर के लोगों का हेल्प कर सकते हैं।
हाँ, पापा से ही इंस्पिरेशन बना है कि मतलब डॉक्टर बनना चाहिए और जो लोग हेल्थ इशू से सफ़र कर रहे हैं उन लोग को।
डॉक्टर को समाज में भगवान का रूप माना जाता है, तो आप डॉक्टर बनती है, उसके बाद समाज में आपका इम्प्रेशन किस प्रकार से रहेगा? पापा से इतर कुछ अलग करने का सोची है कि?
अभी तक तो उतना नहीं सोचा है कि, लेकिन हाँ मतलब समाज को आ,
सोशल सोशल इश्यूज यदि आता है और आपको लगता है कि यहाँ हमें हम हमारी ज़रूरत है, तो उस स्थिति में आप अपने आप को डेडिकेट करेंगी?
हाँ, अगर किसी को मतलब अगर समाज सफ़र कर रही है हेल्थ इशू से या फिर कुछ भी आता है तो फिर अपना पूरा देना है।
आस्था की माई बताइए कि आस्था ने जिस प्रकार से NEET क्वालिफाइड की है और बेहतर अंक लाई है तो कैसा अनुभव हो रहा है?
बहुत अच्छा लग रहा है। लग रहा
ऐसा बेटियों के बेटी जब कोई अचीवमेंट लाती है तो माँ बाप को कितना खुशी मिलती है?
बहुत खुशी, सब कोई को खुशी मिलती है। माँ बाप के अलावा जितने भी रिलेटिव हैं सबको खुशी मिलती है, सबको खुशी मिलती है।
सब खुशी है। अच्छा।
और बच्चा का जो डेडिकेशन था दो साल से, कहीं नहीं आना ना जाना, बस अपने कर्म के प्रति एकदम समर्पित थी, उसका भगवान ये दे दिए।
अपना परिचय दे दीजिए।
मेरा नाम संजू हुआ, हम आस्था की माँ हैं।
तो हमारे साथ आस्था है और आस्था जो NEET क्वालिफाई NEET क्वालिफाइड की है, यानी छः सौ उनसठ अंक लाई है, यानी बोले तो 659 अंक अचीव करके मधुबनी में परचम लहराने का काम की है। तो हमारी तरफ से और आप लोगों की तरफ से भर भर के आस्था को आशीर्वाद मिलना चाहिए, बधाई मिलना चाहिए। तो अपेक्षा करेंगे कि आप लोग इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर कर दीजिएगा। साथ में आस्था जिस प्रकार से अपने पिता के आस्था को लेकर के चले हैं, तो आने वाले मधुबनी के और मिथिलांचल के लोग जरूर आस्था पर आस्था रखेंगे कि आस्था विशेष रूप से चिकित्सा के क्षेत्र में लोगों का आस्था बढ़ के दिखाएंगे। बहुत बहुत धन्यवाद। इसी प्रकार हमारे चैनल को देखते रहिए और इनके लिए भर भर के आप आशीर्वाद देते रहिए।